Hello students, welcome to my YouTube channel knowledge etude maths. आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं class tenth R S Aggarwal new edition chapter one exercise one C का क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन में कह रहा है express each of the following as a fraction in simplest form. यहाँ पर जो कि आपको क्वेश्चंस दिए हुए हैं, इन सभी क्वेश्चंस को आपको सिंपलेस्ट फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो सबसे पहला आपका दिया है ज़ीरो पॉइंट एट रिपीटिंग। इसका मतलब क्या होता है रिपीटिंग का मतलब कि ये जो ज़ीरो पॉइंट लिखा है एट यहाँ पर आपका बहुत बार रिपीट हो रहा है, यानी ये इसके रिपीटेशन की कोई भी लिमिट नहीं है, ये इनफाइनाइट टाइम्स तक रिपीट होता है। इस रिपीटेशन को हमें ब्रेक करने के लिए, ताकि हमें बार बार ना लिखना पड़े, हम इसको कुछ इस टाइप से बार लगा के ऊपर लिखते हैं, इसको रिपीटेशन कहते हैं। तो इसको ज़ीरो पॉइंट एट रिपीटेशन पढ़ते हैं। तो यहाँ पर ये जो आपका नंबर दिया है इसे आपको सिंपलेस्ट फ्रैक्शन फॉर्म में लिखना है। फ्रैक्शन किसे कहते हैं, यानी पी बाई क्यू के फॉर्म में आपको लिखना है। तो इस टाइप से आपको एक रैशनलाइज फॉर्म यहाँ पर लाना है। लेकिन ये आप कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर जैसा कि ये जो डेसिमल नंबर्स है, अगर हम इस डेसिमल नंबर में ये जो आपका इधर डेसिमल के जो यहाँ पर राइट साइड वाला नंबर है, ये अगर लेफ्ट साइड में आ जाए और बाकी जो राइट साइड वाले जितने वैल्यूज़ है वो अगर ज़ीरो हो जाए, तो केवल आपके पास यहाँ पर लेफ्ट साइड वाली वैल्यू बचेगी और डेसिमल्स के राइट साइड में ज़ीरोज़ होगा तो उसको कोई मतलब नहीं होता। तो यहाँ पर हमें यही करना है क्वेश्चन को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लेट कर लेते हैं कि x is equal to zero point eight repeating, ये हम लेट कर लेते हैं। अब आपको पता है ज़ीरो पॉइंट एट रिपीटिंग का मतलब क्या है, एट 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 ऐसे आपका बहुत बार चला जाएगा। तो x is equal to आपने ये लेट कर लिया। अगर आप इस नंबर में टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर ये जो आपका एट है, यहाँ पर एक डेसिमल और इधर खिसक जाएगा। मीन्स इसे आप अगर इस इक्वेशन वन वन मान लीजिए और इक्वेशन वन में टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो देखिए यहाँ पर अगर आपने टेन से मल्टीप्लाई कर दिया और zero point eight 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 जो आपका रिपीटेशन है इसमें भी आपने टेन से मल्टीप्लाई कर दिया। अब किसी डेसिमल नंबर को अगर आप टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जो इसका पॉइंट है ये एक बार आगे खिसक जाएगा, मतलब यहाँ पर एट हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे भी होगा। तो हम लिखेंगे ten x is equal to जो एट है आपका यहाँ पर इस मल्टीप्लाई होने की वजह से टेन से यहाँ पर एट पॉइंट एट हो जाएगा। अब फिर से ये eight point eight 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 repetition ऐसे होगा। तो आप यहाँ पर स्टेप्स लिख सकते हैं इसमें, यहाँ पे मल्टीप्लाई by ten. आपने टेन से मल्टीप्लाई किया है, ये स्टेप आप लिख सकते हैं। अब आपने यहाँ पर जैसे इक्वेशन वन और सेकेंड आप ले लीजिए, इक्वेशन सेकेंड जो है और ये जो इक्वेशन वन है, इसको आप अगर ध्यान से देखेंगे तो इक्वेशन सेकेंड के यहाँ एट के बाद सेम पॉइंट रिपीटेड है और इक्वेशन फर्स्ट में पॉइंट ज़ीरो पॉइंट के बाद फिर बहुत सारे एट रिपीटेशन है। यानी अगर हम इक्वेशन सेकेंड में से फर्स्ट को माइनस कर देंगे तो ये पॉइंट के बाद सेम डिजिट होने की वजह से सब दोनों आपस में माइनस हो जाएंगे। तो हम यहाँ कर लेते हैं सब्सट्रैक्शन। तो on subtracting subtracting equation first from second, second से सब्सट्रैक्ट कर देते हैं, ताकि क्योंकि बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो निगेटिव वैल्यू नहीं आएगी। तो हम सेकंड को सेकंड से माइनस करेंगे फर्स्ट को, तो सेकंड इक्वेशन आपकी इधर साइड में एल एच एस में आपका टेन एक्स है और इधर आपका एक्स है, तो टेन एक्स माइनस एक्स करेंगे और राइट साइड में आपका क्या है eight point eight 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 repetition है और आप इसको जब माइनस करेंगे zero point eight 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 repetition के साथ में, तो देखिए यहाँ पर आपका क्या है eight point eight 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 repetition है। अब आप यहाँ पर zero point eight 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 repetition लिखे हैं, ये आपका बहुत बार रिपीट हो रहा है। जब आप इसे माइनस करेंगे, एट में से एट माइनस करेंगे तो ज़ीरो आएगा, फिर यहाँ माइनस करेंगे zero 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 and so on और एट पॉइंट ज़ीरो आ जा रहा है। यानी डेसिमल्स के बाद में अगर ज़ीरो लिखा हुआ है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है, यहाँ पर तो एट ही होगी इसकी वैल्यू। तो इसका मतलब यहाँ पर आपका हो जाएगा टेन एक्स में से एक एक्स माइनस करेंगे तो यहाँ नाइन एक्स हो जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ पर आपका एट आ जाएगा, means x is equal to eight upon में नाइन। तो अब आप देख सकते हैं ये पी बाई क्यू के फॉर्मेट में है, यानी ये इसका सिंपलेस्ट फॉर्म हो गया। तो therefore zero point eight is equal to eight point nine, it is its simplest form. और यही इसका क्या है, सिंपलेस्ट फॉर्म है, जो कि क्वेश्चन में हमसे पूछा था कि इसका सिंपलेस्ट फॉर्म कैसे होगा। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड का पार्ट फर्स्ट है। नेक्स्ट पार्ट को भी चलिए सॉल्व कर लेते हैं। Second part two point four repeating है, तो ये फोर रिपीटिंग का मतलब आपको two point four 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 समझ में आ रहा होगा। इसका मतलब तो यही होगा कि टू पॉइंट फोर बहुत बार रिपीट हो रहा है, four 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 बहुत टाइम्स रिपीटेड हो रहा है। तो यानी यहाँ पर डेसिमल के जस्ट बाद वाली वैल्यू क्या है, रिपीटेड है। तो आप इसको ना एक लेट कर लीजिए कि ये एक्स के इक्वल आ रहा है टू पॉइंट फोर रिपीटेशन। तो यहाँ पर ये जो एक्स के इक्वल आ रहा है इसका मतलब है इसे आप two point four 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 ऐसे रिपीटेशन मान लीजिए और इसको भी इक्वेशन वन समझ लीजिए जैसे आपने क्वेश्चन वन में किया है।
तो यहाँ पर आपका अब ये जो वैल्यू है डेसिमल्स के बाद वाली वैल्यू, इसमें हमें यहाँ पर सेम है इस फोर को क्या करना है, रिमूव करना है, ख़त्म करना है, क्योंकि ये फोर ही है जो बार बार रिपीट हो रहा है। तो इसकी जगह पे अगर यहाँ पर ज़ीरो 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 आ जाए तो अब ये सॉल्व हो जाएगा। तो हम एक काम करते हैं, इस फोर को जो कि बार बार रिपीट कर रहा है, यहाँ पर एक बार इस फोर को हम डेसिमल के यहाँ पर लेफ्ट साइड ले लेते हैं। तो इसके लिए हमें टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी हमें करना पड़ेगा ten x is equal to two point four four into ten, यानी हमने मल्टीप्लाई किया किससे, टेन से, तो मल्टीप्लाई बाय टेन, टेन से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो गया ten x is equal to two point, अब ये जो आपका टेन है इस पॉइंट को रिमूव कर देगा, एक पॉइंट आपका यहाँ आ जाएगा, तो यानी यहाँ पे जैसे ही इधर आ जाएगा तो यहाँ पे यहाँ पॉइंट लग जाएगा, तो two point twenty four point four four हो जाएगा। ये रिपीटिशन हो गया। इसी इक्वेशन नंबर सेकंड बनाते हैं। इक्वेशन सेकंड में से फर्स्ट को माइनस कर देते हैं, तो on subtracting equation first from second, second से सब्सट्रैक्ट कर देते हैं। जैसे ही सेकेंड से सब्सट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पर टेन एक्स माइनस एक्स हो जाएगा is equal to twenty four point zero point four four जो है इसे हमने माइनस कर दिया two point four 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 repetition के साथ में। तो अब आप देख सकते हैं इसे जब हम माइनस करेंगे ट्वेंटी फोर पॉइंट फोर फोर है, अब आप इसे four point four sorry two point four, two point four four के साथ में आ, क्या करेंगे, माइनस करेंगे, क्योंकि पॉइंट के नीचे ही तो पॉइंट होता है, तो हम पॉइंट के नीचे पॉइंट को रख के इसे माइनस कर देंगे जैसे हमेशा करते आए। तो अब हमारा यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका क्या है, फोर फोर है, तो ये भी ज़ीरो हो जाएगा, फोर में से फोर माइनस फोर में से फोर माइनस फोर में से फोर माइनस ज़ीरो। इसके बाद फोर में से टू माइनस करेंगे तो टू और टू आ जाएगा, यानी यहाँ पर आपका आ जाएगा nine x is equal to twenty two. ये नाइन कहाँ से आया, क्योंकि टेन एक्स में से एक एक्स माइनस करेंगे तो नाइन आ जाएगा, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्वेंटी टू आ रहा है। तो therefore x is equal to क्या आ रहा है, twenty two divide by nine, और यही क्या है, इसलिए आपकी जो ये 2.4 की वैल्यू है ये हो गया twenty two by nine which is simplest form. और ये आपका क्या है, it is, it is its simplest form. और इसी को हमने क्या लिखा है, सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख दिया है, जैसा कि क्वेश्चन में आपसे पूछा था। पार्ट थर्ड है आपका 0.24 रिपीटिंग। यहाँ पर जो आपका रिपीटिशन हो रहा है वो हो रहा है टू फोर का, यानी zero point two four two four two four two four बहुत बार रिपीट हो रहा है। ये आपका रिपीटिशन की कोई लिमिट नहीं है, इसीलिए इसके ऊपर रिपीटिशन लगा दिया गया। अब इसे भी हम लेट कर लेते हैं, let x is equal to zero point two four repeating. अब हम इसको x is equal to zero point two four two four solve करते करते इसे हम इक्वेशन वन मान लेते हैं। इक्वेशन वन में अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे कि अभी तक पार्ट वन और सेकंड में आपका यहाँ पर सिर्फ एक नंबर के ऊपर रिपीटेशन था, तो एक नंबर के ऊपर रिपीटेशन हटाने के लिए यहाँ पर हमने टेन से मल्टीप्लाई किया। अब यहाँ पर तो दो नंबर्स के ऊपर रिपीटेशन है, तो दो नंबर्स के ऊपर रिपीटेशन को हटाने के लिए हमको डबल ज़ीरो चाहिए होगा, यानी हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यस, चलिए यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा zero point two four two four two four dot dot multiply by hundred. तो यहाँ लिख देते हैं on multiply by hundred on both side, आपने दोनों साइड किया है। उसके बाद अब हम यहाँ पे जैसे कि हंड्रेड एक्स है इज़ इक्वल टू लिख सकते हैं यहाँ पे। अब आपने हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया है तो दो ज़ीरोस जो यहाँ पे लगे हुए हैं इसकी वजह से डेसिमल जो होगा यहाँ दो डिजिट आगे की ओर चला जाएगा। तो ये आ जाएगा आपका twenty four point two four two four two four, बहुत बार रिपीटेड है, इसे आप इक्वेशन नंबर सेकंड बना लीजिए। इक्वेशन सेकंड यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पर टू पॉइंट के बाद टू फोर टू फोर यहाँ भी रिपीट है, पॉइंट के बाद टू फोर टू फोर यहाँ भी रिपीट है, यानी सेकंड को अगर सेकंड में से फर्स्ट माइनस कर दे तो पॉइंट के बाद वाली वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और हमारा रिपीटेशन हट जाएगा और ये एक सिंपलेस्ट फॉर्म बन जाएगा। तो चलिए सब्सट्रैक्ट कर देते हैं। On subtracting equation first from second, second से करेंगे तो सेकंड में आपका जैसा कि दिया हुआ है, यहाँ पे हंड्रेड है एक्स, माइनस करेंगे हम इसको सिंपल एक एक्स के साथ में, is equal to twenty four point two four two four dot dot minus करेंगे zero point two four two four के साथ में। तो अब आप जब इसको माइनस करेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका क्या है, पॉइंट के नीचे तो पॉइंट लेना होता है, चाहे वो कैसा भी डेसिमल का वैल्यू हो, एडिशन करना हो या सब्सट्रैक्शन या मल्टीप्लाई, सॉरी मल्टीप्लाई या एडिशन करना हो। तो यहाँ पे आ, क्या, क्या करेंगे, टू फोर टू फोर है और पॉइंट के नीचे पॉइंट ले लेते हैं, zero point two four two four two four है। तो आप माइनस करेंगे जब, तो देखिए यहाँ पे फोर से फोर माइनस, टू से टू माइनस, फोर से फोर माइनस, टू से टू माइनस, और ये पॉइंट हो गया। अब आपका यहाँ पे टू फोर आ गया, तो इसका मतलब है ये पॉइंट रिमूव हो गया, मीन्स रिपीटेशन हट गया। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं there four hundred x में से वन एक्स जाएगा तो नाइन्टी नाइन एक्स हो जाएगा, Is equal to twenty four, यानी ये आपका ट्वेंटी फोर आ जा रहा है। Therefore x is equal to twenty four divide by ninety nine. तो ये जो है यहाँ पर इसकी वैल्यू आई है। अभी इसे हम और भी सिंपलेस्ट कर सकते हैं क्योंकि ये दोनों वैल्यूज़ दिख रही हैं हमें कि थ्री के टेबल से कैंसिल हो जाएगी। तो यहाँ पर आपका थ्री के टेबल से जब हम इसे कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, एट अपॉन में थर्टी थ्री। तो इसलिए हमारा ज़ीरो पॉइंट टू फोर की जो वैल्यू है वो इक्वल आ रही है यहाँ पर एट अपॉन थर्टी थ्री के, विच ये क्या है, it is the simplest form. यही आपका क्या है, सिंपलेस्ट फॉर्म है। तो ये था पार्ट नंबर थर्ड। वीडियो आपको समझ में आ रहा है और आ, अच्छा लग रहा है तो लाइक भी करते चलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपको सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन प्रेस कर लेंगे तो आपको आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर फोर्थ को सॉल्व करना। इस पार्ट में जैसा कि आपका दिया है ज़ीरो पॉइंट वन के बाद टू के ऊपर रिपीटेशन है, यानी यहाँ पर डेसिमल के जस्ट बाद वाली वैल्यू रिपीटेड तो नहीं हो रही है। रिपीटेशन किसका हो रहा है, इसका यहाँ पर वन के बाद वाली वैल्यू का, यानी इसकी वैल्यू हम ऐसे समझ सकते हैं zero point one two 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 बहुत बार रिपीटेड है, क्योंकि यहाँ पर वन रिपीटेड नहीं हो रहा है, वन के ऊपर रिपीटेशन नहीं लगा हुआ है। तो अब हम इसमें लेट कर लेते हैं सबसे पहले कि आपके x की वैल्यू है zero point one repetition, means zero point one two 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 repeated. तो अब हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अगर आपने बाकी क्वेश्चंस को देखा है, अभी सॉल्व किया है, तो आपने देखा होगा कि सारे क्वेश्चंस में डेसिमल के जस्ट बाद वाली वैल्यू रिपीट हो रही थी, लेकिन यहाँ पर डेसिमल के जस्ट बाद वाली वैल्यू तो रिपीट नहीं हो रही है, बल्कि उसके जस्ट एक बाद वाली डिजिट रिपीट हो रही है। तो हम अगर जब माइनस करने जाएंगे यहाँ पर तो हमारा वन जो होगा वो हर बार आ जाएगा। जैसे अगर मैं इसे आपको समझाऊं कि अगर अब मैं इसमें टेन से मल्टीप्लाई करूँगी तो क्योंकि आपका एक नंबर है यहाँ पे, एक, एक नंबर के ऊपर रिपीटिशन है तो टेन से ही करूँगी, तो टेन से मल्टीप्लाई करूँगी तो यहाँ पर एक बार आ जाए, आ जाएगा आपका वन पॉइंट टू टू आ जाएगा और एक बार आ जाएगा zero point one two two आ जाएगा। जब आप माइनस करेंगे तो ये ज़ीरोस तो हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर वन आ जाएगा, तो वन पॉइंट वन आ जाएगा, जो कि पॉइंट के बाद वाली वैल्यू हमें ज़ीरो लानी होगी, तभी तो ये सिंपलेस्ट बनेगा, क्योंकि पॉइंट के बाद अगर ज़ीरो नहीं आ रहा है, कुछ और नंबर आ रहा है, तो वो आपका सिंपलेस्ट नहीं है, क्योंकि अभी वो भी, अभी भी वो डेसिमल फॉर्मेट में है। तो हमें यहाँ पर इस वैल्यू को ज़ीरो करने के लिए हमें यहाँ पर डेसिमल के जस्ट बाद वाली वैल्यू को रिपीटेशन में लाना होगा। और इतना समझने के बाद अब आप बस एक कॉन्सेप्ट ध्यान में रखिए, इस टाइप के क्वेश्चंस में क्या होता है कि जो डेसिमल के बाद रिपीटेशन होता है उसी से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अगर डेसिमल के जस्ट बाद रिपीटेशन वाली वैल्यू नहीं है तो सबसे पहला काम होगा कि हमें उस नंबर को इस फॉर्मेट में बनाना होगा, यानी डेसिमल के जस्ट बाद रिपीटेशन लाना होगा। उसके लिए हम क्या करेंगे, जो नंबर दिया हुआ है उसमें हम उतने डिजिट्स, उतने ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे जितने नंबर्स की वजह से ये डेसिमल के जस्ट इधर है। तो यहाँ पर एक ज़ीरो की वजह से ये डेसिमल के इधर है तो इसमें टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वन आपका लेफ्ट साइड में आ जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, टेन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ लिख देते हैं on multiply by ten on both side. दोनों साइड में करेंगे क्योंकि दोनों साइड एक जो भी चीज़ करनी होती है एक साइड में नहीं कर सकते। हम यहाँ लिख सकते हैं ten x is equal to one point two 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 repetition. अब आपकी वैल्यू जो हो गई, अब यहाँ से आपको सॉल्व करना है। ये जो है आपका, इसे आप इक्वेशन नंबर वन बना सकते हैं। ये आपका इक्वेशन वन है और अब आप इसको सॉल्व करेंगे जैसे बाकी इक्वेशंस को आपने सॉल्व किया है। और यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, रिपीटेशन को हटाने के लिए यहाँ पर अब इस रिपीटेशन के लिए हमें एक और ज़ीरो से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी अगेन हमको टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिख देंगे multiply, multiply by ten. Again हमने दोबारा यहाँ पे मल्टीप्लाई किया है इसके साथ में। तो अब हम यहाँ जब दोबारा मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन इंटू टेन एक्स हो जाएगा is equal to one point two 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 repetition into ten हो जाएगा। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जब इसमें टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हंड्रेड एक्स हो जाएगा इज इक्वल टू यहाँ पर one two point two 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 repeated हो जाएगा। अब आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे पॉइंट के बाद वाली वैल्यू रिपीटेशन सेम है, यहाँ भी पॉइंट के बाद वाली वैल्यू का रिपीटेशन सेम है, यानी इसे हम इक्वेशन सेकेंड करेंगे और इक्वेशन सेकेंड को हम यहाँ माइनस कर देंगे इक्वेशन फर्स्ट के साथ में। तो चलिए माइनस करते हैं। तो on subtracting, on subtracting equation first from second, second से माइनस करना होगा। तो सेकेंड आपका यहाँ पर है hundred x minus ten x, क्योंकि आपका हंड्रेड एक्स ये है, इसका लेफ्ट साइड लेफ्ट से माइनस होगा, is equal to twelve point two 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 repetition minus one point two two repetition. अब इसको माइनस करते हैं, यहाँ पे मैं आपको करके समझाती हूँ। देखिए ट्वेल्व पॉइंट टू रिपीटेशन है और वन पॉइंट टू रिपीटेशन है। माइनस करेंगे तो पॉइंट के बाद वाली वैल्यू जीरो हो जाएगी, टू में से वन माइनस करेंगे वन, वन यहाँ पर आ जाएगा आपका नाइन, टेन हंड्रेड में से टेन माइनस करेंगे तो हो जाएगा ninety x is equal to यहाँ पर है आपका इलेवन। देयरफॉर आपकी यहाँ पर जो x की वैल्यू आ रही है वो आ रही है इलेवन अपॉन में नाइन्टी। तो आ, हम यहाँ लिख सकते हैं कि जो हमारा ज़ीरो पॉइंट वन टू के ऊपर रिपीटेशन है वो इक्वल होता है नाइन इलेवन अपॉन नाइन्टी के। It is in simplest form और यही हमारा इसका सिंपलेस्ट फॉर्म हो जाएगा। This is your answer. तो नेक्स्ट है आपका पार्ट नंबर फाइव। इस फाइव में फाइव नंबर पार्ट में कह रहा है two point two four repetition. Just ये आपका इसी के जैसा क्वेश्चन है, क्योंकि फोर्थ नंबर में आपका यहाँ ज़ीरो था, यहाँ पर टू है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले इस रिपीटिशन को हम डेसिमल के जस्ट बगल में लाएंगे। उसके लिए हमें पहले इसमें टेन से मल्टीप्लाई करना होगा। तो चलिए इसको हम क्या समझते हैं, टू पॉइंट टू फोर को यहाँ पर आपका फोर में सिर्फ रिपीटिशन हो रहा है, बाकी डिजिट्स में नहीं हो रहा है। तो हम इसे लेट सपोज कर लेते हैं x की वैल्यू के इक्वल। तो two point two four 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 repetition है, ये आपका यहाँ रिपीटेड हो रहा है, ये बार बार रिपीट हो रहा है। इसमें आप क्या करेंगे, सबसे पहले टेन से मल्टीप्लाई करके ये जो रिपीटेशन वाली वैल्यू है इसको जस्ट डेसिमल के बगल में लेके आएंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि जब ये वैल्यू डेसिमल के जस्ट बाद वाली वैल्यू सेम रिपीट है, नेक्स्ट वाली वैल्यू भी सेम रिपीट होगी, तो हम उसको माइनस कर देंगे। तो ये क्वेश्चन जो होगा आपका डेसिमल के बाद वाला रिपीटेशन हट जाएगा और ईजीएस्ट फॉर्म में बन जाएगा। तो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, तो यहाँ पर चलिए सबसे पहला काम होगा इसमें मल्टीप्लाई करना है टेन से। तो multiply by ten on both side, both side तो टेन एक्स हो जाएगा is equal to two point, अब टेन से मल्टीप्लाई कर दिया है तो ये हो जाएगा two twenty two point four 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 repeated. Ten से मल्टीप्लाई कर दिया है तो ये टेन एक्स हो जाएगा और ये आपका अब पॉइंट के बाद वाली भी रिपीट करेगी। इसे आप इक्वेशन नंबर अब वन बनाएंगे क्योंकि अब ये आपकी मेन वैल्यू हो जाएगी। आप आ, बहुत सारी जगह देखे होंगे कि इक्वेशन नंबर इसको वन बना देते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इक्वेशन है, आप चाहिए दस बनाइए, तीन बनाइए, चार बनाइए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप मेथड बस सही से सॉल्व कीजिएगा। तो यहाँ पर इक्वेशन हम इसको वन ही मानते हैं। तो अब इसके बाद अब हमें क्या करना है, जो ये इक्वेशन है इसमें अब हमें ये रिपीटिशन को सॉल्व करने के लिए ये जो रिपीटिशन है इसको एक वैल्यू को लेफ्ट साइड में लाना होगा। ऐसा करने से क्या होगा कि ये डेसिमल आपका आगे चला जाएगा, देन आपकी डेसिमल के बाद वैल्यू सेम हो जाएगी और इसे आप माइनस करके रिमूव कर देंगे। तो यहाँ पर भी फिर से टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम यहाँ लिख देते हैं मल सॉरी multiply by ten. ठीक है, दोनों साइड में किया आपने, ये चीज़ आपको पता है ऑन बोथ साइड। तो अब यहाँ पे हम करेंगे जब ten into ten x is equal to twenty two point four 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 repeated into ten, तो ये हो जाएगा आपका hundred x is equal to twenty two four point four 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 repeated. अब आप देख सकते हैं यहाँ पर भी पॉइंट के बाद वाली वैल्यू रिपीट है, यहाँ पर भी पॉइंट के बाद वाली वैल्यू रिपीट है, यानी हम इन दोनों को माइनस कर सकते हैं। इसे हम इक्वेशन नंबर सेकेंड बना देते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे on subtracting equation first from second. तो यहाँ ये देख के कंफ्यूज मत होइएगा, मैंने यहाँ पे चार बार, अ, फोर लिखा है, यहाँ पे तीन बार लिखा है, चाहे कितनी बार भी लिखिए उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपका ये जब माइनस होगा तो डेसिमल के बाद वाली सारी वैल्यू माइनस होती जाएगी, कुछ इस टाइप से। देखिए अब यहाँ पर है two hundred, sorry, two hundred twenty four है, पॉइंट के बाद four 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 repeated है। ठीक है, अब ये जो फोर रिपीटेड है ये तो बहुत बार रिपीटेड है, तो पॉइंट के बाद जस्ट फोर आपका यहाँ पे है और ये आपका है ट्वेंटी टू। तो अब इसके बाद चाहे आप कितना भी फोर लिखिए या मत भी लिखिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जस्ट डेसिमल के बाद वाली वैल्यू तो ज़ीरो आ रही है, यहाँ पे भी ज़ीरो, यहाँ पे भी ज़ीरो, ऐसे बहुत बार ज़ीरो चला जाएगा। इसके साथ टू को फोर से माइनस, फोर माइनस करेंगे जब टू से तो यहाँ टू आ जाएगा, टू में से टू माइनस करेंगे ज़ीरो और ये आपका आ जाएगा टू, यानी इसको हम लिख सकते हैं hundred x minus ten x is equal to two hundred twenty four minus, sorry point four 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 minus twenty two point four four four. अब इसको माइनस करेंगे जब तो हमको मिलेगा ninety x is equal to hundred में से टेन जाएगा नाइन्टी आएगा is equal to two zero two. तो therefore x is equal to two zero two divide by ninety. इसको हम और सिंपलेस्ट कर सकते हैं, ये टू टाइम्स कैंसिल हो जाएगा तो one zero one divide by forty five. तो इसके अलावा ये आपका जो है अब इससे ज़्यादा सिंपलेस्ट तो नहीं हो सकता, तो यही इसका सिंपलेस्ट फॉर्म हो जाएगा। तो हम लिख सकते हैं therefore sorry two point two four repetition repetition is equal to one zero one divide by forty five. It is in simplest form, simplest form. तो ये था आपका part number five. Next part है आपका zero point three six five repetition. इसमें आपको कुछ ऐसा समझ सकते हैं कि यहाँ पर आपका तीन डिजिट रिपीट कर रहा है, three six five, three six five, three six five and so on, यानी रिपीटेशन यहाँ पर थ्री सिक्स फाइव का हो रहा है। तो जब तीन डिजिट्स रिपीट कर रही हैं तो तीनों डिजिट्स को आपको रिमूव करना होगा, और तीनों को रिमूव करने के लिए आपको यहाँ पर आ, तीन ज़ीरोस चाहिए होंगे। तो तीन ज़ीरोस के लिए आपको इसमें थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है। ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर डेसिमल के जस्ट बाद वाली वैल्यू रिपीटेशन है, तो आपको यहाँ पर बाकी क्वेश्चन थर्ड और फोर्थ की तरह पे सॉल्व नहीं करना है। मीन्स जैसे आपने फोर्थ और फिफ्थ को किया था कि इस रिपीटेशन के जस्ट बाद डेसिमल के जस्ट बाद रिपीटेशन को लाना था, यहाँ पर वैसा नहीं करना है। यहाँ पर बस हम इसे ऐसे ही सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको लेट करते हैं यहाँ पे एक्स के इक्वल। तो let x is equal to zero point three six five, repetition is equal to zero point three six five, three six five, three six five and so on. अब हमको यहाँ पर इस इक्वेशन नंबर वन लेट करना है। इस इक्वेशन वन के आप देख सकते हैं कि इसमें आपको तीन बार रिपीटेशन है, तो आपको यहाँ पे थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है। तो आप यहाँ लिख देंगे multiply by thousand, one thousand से हमने कर दिया ऑन बोथ साइड, दोनों साइड में करेंगे तो ये आपका हो जाएगा thousand x is equal to, अब यहाँ पर थाउजेंड से करेंगे तो ये थ्री सिक्स फाइव आपका ये जो तीन नंबर है वो जस्ट यहाँ पे डेसिमल यहाँ लगेगा तीन डिजिट्स के जस्ट आगे, क्योंकि आप ये डेसिमल अब यहाँ चलाएगा, तो अब ये हो जाएगा यहाँ पर, तो हो जाएगा three six five three six five and so on repetition. इसे हम इक्वेशन नंबर सेकेंड बना देते हैं। आप देख सकते हैं सेकेंड में से फर्स्ट को अगर हम माइनस करेंगे तो डेसिमल के जस्ट बाद वाली वैल्यू दोनों जगह सेम है, यानी ये दोनों जीरो हो जाएंगे। तो अब हम यहाँ पे सब्सट्रैक्ट कर देते हैं, तो on subtracting equation first from second, second से करेंगे तो सेकेंड आपका है थाउजेंड एक्स है, माइनस करेंगे इसको एक सिंपल एक्स के साथ में, तो ये हो जाएगा three six five point three six five, three six five repetition, minus किया हमने इसको zero point three six five three six five and so on repetition के साथ में। इसे सॉल्व करेंगे जब हम, तो ये आपका क्या हो जाएगा three six five point three six five आपका थ्री सिक्स फाइव बहुत बार रिपीट है, और यहाँ ज़ीरो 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 मान लीजिए, और मतलब ज़ीरो यहाँ पर चाहे कितने भी ज़ीरो लिखो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसको हम जब माइनस करेंगे, क्योंकि डेसिमल के नीचे डेसिमल लिखना होता है, तो हम three six five three six five ऐसे सॉल्व करेंगे। जब माइनस करेंगे तो ये आपकी सारी वैल्यूज़ क्या हो जाएगी, डेसिमल के बाद वाली ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि थ्री में से थ्री माइनस ज़ीरो, सिक्स में से सिक्स माइनस ज़ीरो, फाइव में से फाइव माइनस ज़ीरो, ऐसे ही आपका बहुत बार ज़ीरो आएगा और ये हो जाएगा थ्री सिक्स फाइव। तो यानी आप यहाँ लिखेंगे थाउजेंड में से वन माइनस करेंगे तो आपका नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन हो जाएगा। तो nine hundred ninety nine x is equal to three hundred sixty five. अब हम इसको एक्स के इक्वल लिखते हैं three hundred sixty five divide by nine hundred ninety nine. Therefore जो zero point three six five repetition था इसकी वैल्यू आ रही है three sixty five upon nine hundred ninety nine, और यही इसका सिंपलेस्ट फॉर्म है। It is its simplest form.
तो स्टूडेंट्स आपको इस पर डाउट हो रहा होगा क्योंकि आपका आंसर जो बुक में आ रहा है वो 181 डिवाइड बाई 495 आ रहा है, लेकिन हमने यहाँ सॉल्व किया है तो ये आ रहा है। तो क्वेश्चन में क्या प्रॉब्लम आ रही है, आप इस क्वेश्चन को एक बार थोड़ा सा चेंज करके सॉल्व करके देखिए। यहाँ पर सिर्फ दो डिजिट्स के ऊपर रिपीटेशन लगा के चेक करिए। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने क्यों ऐसा किया, दो डिजिट्स के ऊपर ही लगाया, क्योंकि मैं यहाँ सॉल्व कर रही हूँ तो यहाँ 999 आ रहा है और इसके आंसर में 495 आ रहा है, यानी इससे छोटी वैल्यू ही आ रही है। इसका मतलब है कि यहाँ थाउजेंड से तो मल्टीप्लाई नहीं किया गया होगा, क्योंकि थाउजेंड से किया जाता तो ये आपका आ जाता। यहाँ पर इससे छोटी वैल्यू आ रही है, इसका मतलब है यहाँ पर कोई दो डिजिट्स के ऊपर इसने मल्टीप्लाई किया होगा, मीन्स हंड्रेड से किया होगा। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम इसको लेट कर लेते हैं कि ये हमारा एक्स की इक्वल है। अब इसे मैं इतने स्टेप्स नहीं लिखूंगी, बस आपका डाउट क्लियर करने के लिए सॉल्व कर रही हूँ। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पर जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो जब हम इसमें ये डेसिमल के बाद वाली वैल्यू जो है ये रिपीटेशन नहीं है, तो हम यहाँ पे इसको डेसिमल को लाने के लिए हम इसमें टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ टेन एक्स कर देंगे is equal to three point six five repetition हो जाएगा। अब ये वैल्यू आपका जस्ट जैसे क्वेश्चन है आपके बाकी वैसे हो गया, जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री है। तो अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, जैसे कि डेसिमल के जस्ट बाद दो रिपीटेशन है तो आप इसमें दो बार जीरो लगाएंगे, यानी हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब आप इसमें जब हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो अब आपका ये हंड्रेड इंटू थाउजेंड, मतलब हंड्रेड यहाँ पे थाउजेंड इंटू हंड्रेड एक्स हो जाएगा, is equal to three six five point, अब आपका सिक्स फाइव सिक्स फाइव यही तो रिपीट हो रहा है। इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर जो zero point three six five के ऊपर बार है, इसका मतलब है zero point three six five six five six five and so on है। तो यहाँ पर इन्हीं को तो हमें हटाना है, ये जो नंबर्स है आपके, तो इसी रिपीटेशन को हटाने के लिए हम यहाँ पे इसमें सिक्स फाइव सिक्स फाइव लिखेंगे। तो अब हमारा ये हो जाएगा thousand x is equal to three sixty five point six five six five and so on repetition. तो अब हमने क्या किया है यहाँ पर कि जैसे कि इसमें हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया है, क्योंकि ये हमने पहले इसमें स्टार्टिंग में टेन से किया तो ten x is equal to three point six five six five and so on repetition आया था, तो इसमें हमने हंड्रेड से कर दिया तो ये थाउजेंड के इक्वल हो रहा है। तो हम यहाँ पर जो हमारा ये इक्वेशन है और हमारा जो ये इक्वेशन है इसको हम माइनस कर देते हैं, मतलब सेकेंड को फर्स्ट में से यहाँ पे माइनस कर देंगे। तो यहाँ पे आपका ये वाला फर्स्ट है, ठीक है, हंड्रेड से तो मैंने बाद में मल्टीप्लाई किया है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे hundred thousand x minus ten x, इससे माइनस कर रहे हैं आप, इज इक्वल टू यहाँ पर हो जाएगा three six five point six five six five and repetition. और यहाँ पर आप डेसिमल के नीचे डेसिमल लिखना होगा, मीन्स माइनस जब करेंगे three point six five six five and so on repetition. जब आप माइनस करेंगे तो ये आपका पॉइंट के बाद जीरो आ जाएगा। अब फाइव में से आप थ्री माइनस करेंगे तो टू आ जाएगा, सिक्स और यहाँ पे थ्री आ जाएगा, थ्री हंड्रेड सिक्सटी टू आ रहा है। और इधर आपका कितना आ रहा है, ये आपका थाउज़ेंड में से टेन जाएगा तो नाइन हंड्रेड नाइन्टी एक्स हो जाएगा। अब नाइन हंड्रेड नाइन्टी एक्स है, इसे मैं कुछ इस टाइप से लिख सकती हूँ कि x is equal to three sixty two divide by nine hundred ninety. अब इसको हम टू से कैंसिल कर देते हैं तो टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन एंड टू वन ज़ा टू। टू से इसको भी कर देते हैं, टू फोर ज़ा एट, इसमें कैरी आ जाएगा, टू नाइन ज़ा एटीन एंड इसमें कैरी आ जाएगा टू फाइव ज़ा टेन। तो हमारी तो ये वाला वैल्यू का आंसर आ रहा है। इसका मतलब क्वेश्चन में कहीं रॉन्ग है, यानी आपका क्वेश्चन जो दिया है ये फोर्थ सिक्स नंबर पार्ट में या तो आपका आंसर गलत दिया है या तो आपका क्वेश्चन गलत दिया हुआ है। किसी एक को आप रॉन्ग मान सकते हैं, क्योंकि अगर आंसर रॉन्ग दिया है तो आपका आंसर ये राइट होगा और अगर क्वेश्चन रॉन्ग दिया हुआ है तो आपका राइट क्वेश्चन ये है और इसका राइट आंसर ये होगा। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आपकी बेल आइकन को प्रेस करते ही आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching.